हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel student help Hindi के एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाएं और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम ऐसे ही कॉलेज के लेटेस्ट अपडेट को इस चैनल पे लाते रहते हैं। बात करें इस वीडियो के बारे में तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि अटल बिहारी वाजपेयी विश्वविद्यालय का जो आपका एग्जामिनेशन एक जून से स्टार्ट हो चुका है उसका आपको क्वेश्चन पेपर कैसे डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे मैं दो सिंपल तरीके के बारे में बताने वाला हूँ जिसके मदद से आप यहाँ पे क्वेश्चन पेपर को ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। एक और बात मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो बिना किसी यूजर आईडी लॉगिन किए हुए आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। बात करें सबसे पहले तरीके के बारे में तो यह तरीका थोड़ा सा लंबा है, जो दूसरा तरीका मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस तरीके के बारे में। तो इसके लिए आपको bilaspur university के Official Website पे आ जाना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, तो डायरेक्टली वहाँ से भी आ सकते हो। इस वेबसाइट पे आने के बाद आपको यहाँ पे सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है। क्विक लिंक्स में आपको थर्ड नंबर पे दिख जाएगा डाउनलोड क्वेश्चन पेपर का ऑप्शन, उस पर आपको टैप करना है। टैप करोगे एक और न्यू पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे डाउनलोड क्वेश्चन पेपर का एक ऑप्शन आ रहा है, pdf टाइप का बना हुआ है, उस पर सिंपली यहाँ पे टैप करना है। उस पर टैप करोगे एक और न्यू पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इस पेज को जैसे ही नीचे स्क्रॉल करोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपके जितने भी क्वेश्चन पेपर है वो यहाँ पे अपलोडेड है पहले से, और आपके अपकमिंग पेपर्स को भी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि वो किस टाइम पे यहाँ पे अपलोड होने वाले हैं। डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको जैसे बीए पॉलिटिकल साइंस का यहाँ पे पार्ट थ्री का क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना है, तो उस पर सिंपली आपको यहाँ पे टैप करना है। टैप करोगे ऐड आता है तो ऐड को क्लोज कर देना। ऐड को क्लोज करने के बाद यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे question paper click here to download question paper का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपली उस पर टैप करना, उस पर टैप करोगे तो यहाँ पे डाउनलोड लिंक ओपन हो जाएगा। सिंपली डाउनलोड पे टैप करना। डाउनलोड करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो कि आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो यहाँ पे शो हो रहा है। तो आप यहाँ पे ऐसे करके अपने जितने भी क्वेश्चन पेपर है उसको यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो। अब बात करते हैं दूसरे तरीके के बारे में, जो कि सबसे आसान तरीका है आपका क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने का। उसके लिए आपको अटल बिहारी वाजपेयी के न्यू वेबसाइट पे आ जाना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो इस वेबसाइट पे आने के बाद सिंपली यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना, नीचे स्क्रॉल करोगे सबसे लास्ट में एक ऑप्शन दिख जाएगा आपको क्वेश्चन पेपर विदाउट लॉगिन का, तो उस पर सिंपली यहाँ पे टैप करना है। टैप करोगे एक और न्यू पेज वही सेम वाला आपका ओपन हो जाएगा डायरेक्टली। तो यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल करोगे आपका क्वेश्चन पेपर का लिस्ट यहाँ पे दिख जाएगा। क्वेश्चन पेपर का डाउनलोड करने के लिए सिंपली किसी भी क्वेश्चन पेपर पे टैप करना। टैप करोगे यहाँ पे न्यू पेज यहाँ पे आपका ओपन हो जाएगा। न्यू पेज पे यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करोगे click here to download question paper का ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली उस पर टैप करोगे आपका क्वेश्चन पेपर का लिंक ओपन हो जाएगा। डाउनलोड पे क्लिक करना और आप यहाँ पे देख सकते हो कि आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो यहाँ पे शो हो रहा है। तो आप यहाँ पे ऐसे ही करके अपना क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, और सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलना, ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस के लेटेस्ट अपडेट नोटिफिकेशन के द्वारा मिलते रहें।